दोस्तों व्हाट्सएप ग्रुप में जो फीचर आ गया है जिससे हम लोग मैसेज डिलीट कर देते हैं, चाहे हम लोग ग्रुप में भेजें चाहे हम लोग इंडिविजुअल वन टू वन भी भेजते हैं, तो उसको यूज़ करके हम लोग मैसेज डिलीट भी कर देते हैं। लेकिन कभी-कभी कौतूहलवश हम लोग को ये देखना होता है कि यार उसने ऐसा क्या भेजा था, ऐसा क्या था उस मैसेज में कि उसको डिलीट करना पड़ गया। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके ही मन में ऐसा ही क्वेश्चन आता है तो ये वीडियो आपके काम का है। पूरा वीडियो देखिएगा क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि डिलीटेड मैसेज कैसे देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे डिलीटेड मैसेज हम लोग पढ़ सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना होगा, आपको अपने एंड्रॉयड डिवाइस के गूगल प्ले स्टोर में जाकर उसमें एक ऐप है नोटिफिकेशन हिस्ट्री करके, आपको उसको डाउनलोड करना है और उसमें लॉग को एक्सेस देना होगा। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद जब कभी भी आपके पास व्हाट्सएप का मैसेज आएगा, एक नोटिफिकेशन आएगा और उसमें उस लॉग पे क्लिक करने के बाद आप उस मैसेज को पढ़ सकते हैं और वो मैसेज डिलीट भी करने के बाद, क्योंकि वो आपके लॉग में रहेगा, तो आप उसको फिर से देख सकते हैं किसी के डिलीट करने के बाद भी। एक बार ट्राई करिएगा। एक बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मैं इस एप्लीकेशन को स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ, ये केवल मेरे ज्ञान जो मेरे को इंटरनेट पे नेविगेशन थ्रू डिफरेंट वेबसाइट जो मुझको पता चला है, मैंने वो आपके साथ शेयर किया है। मैं कोई भी प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ। आपको पसंद आता है आप यूज़ करिए, नहीं पसंद आया आप डिलीट कर दीजिएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और सब्सक्रिप्शन बटन है, आपने अगर अब तक नहीं दबाया है तो उसको दबाइए, बेल आइकन पे क्लिक करिए। और आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक भी करिए, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ कि आपके जो मैसेजेस होते हैं या आपकी लाइकिंग और डिसलाइकिंग के बेसिस पे ही हम लोग आगे के वीडियो उस तरीके का बनाने का प्रयास करते हैं। ठीक है, चलिए, thank you so much, thanks for watching, bye bye.